नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं EMRS, ठीक है, EMRS PGT का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है कितना रह सकता है, जो हमारे द्वारा कट ऑफ निकाला गया है दोस्तों आप तक शेयर करेंगे, विथ एनालिसिस बताएंगे कि EMRS PGT का जो कट ऑफ है मेरे भाई ये किस तरीके से देखने को मिल सकता है, ठीक है। और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि E EMRS PGT का जो आपका रिजल्ट है इसके बारे में क्या अपडेट है, ठीक है। आपका जो रिजल्ट है दोस्तों ये कब तक देखने को मिल सकता है, तो इसके बारे में भी बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी देंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, लाइक वगैरह नहीं किया है वीडियो को तो कर दीजिए, ये आपका काम है, ठीक है। और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए एक एक करके सारे मुद्दे पर चर्चा करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पे दी गई है, ठीक है। NESTS आदिवासी छात्रों की राष्ट्रीय शिक्षा विभिन्न पदों के लिए भर्ती अभियान चलाती है। वहीं EMRS परिणाम 2024 की प्रतीक्षा में principal, PGT, TGT, PGT, कनिष्ठ सचिवालय सहायक, ठीक है, छात्रावास वार्डन आदि के पदों के लिए दस हज़ार तीन सौ इक्यानवे रिक्तियों के लिए भर्ती कर रहे हैं। तो आपको भी पता है मेरे भाई कि दस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर आपकी जो भर्ती है इसको निकाला गया है, जिसमें विभिन्न प्रकार की आपकी जो पोस्ट है वो शामिल है, ठीक है। प्रिंसिपल हो गया आपका, अकाउंटेंट हो गया, क्लर्क हो गया और हॉस्टल वार्डन हो गया, टीजीटी पीजीटी हो गया। तो इस तरीके की जो भर्तियां हैं निकाली गई थी। और अगर बात करें इसके एग्जाम की तो इसका एग्जाम आप देख सकते हैं यहाँ से, ठीक है। EMRS का जो एग्ज़ाम है दोस्तों सोलह, सत्रह, तेईस और चौबीस दिसंबर 2023 को विभिन्न केंद्रों पर सफलतापूर्वक आयोजित करवाया गया था। और अब जो है कैंडिडेट्स इसके कट ऑफ और रिजल्ट का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो इसके बारे में आपको बताते हैं, ठीक है। आइए थोड़ा सा इसके बारे में और डिटेल्स में समझते हैं। इसके बाद आपको बताते हैं कि जो कट ऑफ है वो किस तरीके से रह सकता है। अब देखिए पद का नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं और पोस्ट आप देख सकते हैं कि कौन-कौन जो पोस्ट है वो निकाला गया था इसमें, तो संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पे दी गई है। कुल पदों की संख्या देख सकते हैं, ठीक है। एग्जाम तिथि देख सकते हैं कब से कब तक करवाया गया था। अब देखिए बात कर लेते हैं हम इसके रिजल्ट को लेकर कि सर इसका जो रिजल्ट है कब तक देखने को मिल सकता है। तो आप मेरे भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके रिजल्ट के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया गया है, ठीक है। फरवरी 2024 के पहले सप्ताह, यानी कि आपका जो रिजल्ट है दोस्तों फरवरी के पहले सप्ताह में जारी होने की पूरी पूरी संभावना है।
जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी है। आपका जो EMRS का रिजल्ट है वो फरवरी में, फरवरी के पहले सप्ताह में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन है। अब देखिए बात कर लेते हैं इसके कट ऑफ को लेकर कि सर इसका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है, कौन से कैटेगरी में कितना कट ऑफ जा सकता है मेरे भाई, तो इसके बारे में आपको बताते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिया गया है, तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि किस तरीके से। अब देखिए बात कर लेते हैं कट ऑफ को लेकर, ठीक है। आप यहाँ पे एक श्रेणियाँ देख सकते हैं, कैटेगरी देख सकते हैं कि कौन सा कैटेगरी किस तरीके से है, और कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरीके से रह सकता है, ठीक है। मानक मतलब होता है आपका दोस्तों जनरल, ठीक है। जनरल का जो कट ऑफ है वो कितना जा सकता है इसके बारे में आपको यहाँ पे दिया गया है जानकारी। पैंसठ से सतहत्तर अंक के बीच अगर आपका है तो आपका हो जाएगा। अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो पचपन से बासठ अगर है तो हो जाएगा। इसी तरीके से अनुसूचित जाति और जनजाति का देख सकते हैं, ठीक है। कट ऑफ कुछ इस प्रकार से रह सकता है। ये दोस्तों ओवरऑल कट ऑफ है, ठीक है। ये ओवरऑल कर, कट ऑफ है। अगर स्पेशली बात करें हम पीजीटी के लिए कि सर पीजीटी के लिए जो कट ऑफ है ये किस तरीके से रह सकता है, तो मेरे भाई देखिए टोटल जो फॉर्म फिलअप किया गया था आपका, ठीक है, जो टोटल फॉर्म फिलअप किया गया था EMRS PGT में, इसकी जो संख्या है वो साढ़े चार लाख के बीच थी, ठीक है। साढ़े चार लाख के बीच इसमें जो है आवेदन किया गया था, जिसमें से पचास परसेंट कैंडिडेट्स आपके एब्सेंट थे, ठीक है, ये प्रेजेंट नहीं हुए थे। तो पचास परसेंट कैंडिडेट्स आपके एब्सेंट हुए थे दोस्तों कि साढ़े चार लाख के बीच आपका जो है कुल आवेदन हुआ था। पचास परसेंट अगर आप यहाँ से माइनस करते हैं तो आपकी जो अब संख्या बचेगी वो टू पॉइंट टू फाइव लाख के लगभग बचेगी, ठीक है, इतना बचे बचेगा आपका। तो आपका जो कंपटीशन है दोस्तों इसी के बीच में रहने वाला है अभी। अब देखते हैं कि ये कंपटीशन आगे चल के घटता है कि नहीं। आपको भी पता है दोस्तों, अगर बात करें हम इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में कि इसका जो एग्जाम पैटर्न है ये किस तरीके से था, तो आप भी जानते हैं कि हिंदी और इंग्लिश से जो सवाल है ये पूछे गए थे, ठीक है। यहाँ पे आपको लिख के बताते हैं, हिंदी और इंग्लिश से जो आपके सवाल है दोस्तों ये पूछे गए थे, हिंदी और इंग्लिश। अब देखिए हिंदी में क्या था कि इसमें दस मार्क्स का यहाँ से पूछा गया था, दस मार्क्स का इंग्लिश से पूछा गया था, ठीक है। दोनों दस दस मार्क्स के सवाल पूछे गए थे और जिसमें से चालीस परसेंट आपको लाना अनिवार्य था। और ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का था, इसका कोई भी नंबर मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो दस मार्क्स यहाँ से, दस मार्क्स यहाँ से। और अगर बात करें हम टोटल एग्जाम की कि सर कितने नंबर का जो एग्ज़ाम है ये हुआ था, तो अगर बात करें हम टोटल एग्ज़ाम की कितने नंबर का एग्ज़ाम हुआ था, तो ये हुआ था डेढ़ सौ, ठीक है, डेढ़ सौ नंबर का एग्ज़ाम हुआ था। दस और दस यानी कि बीस मार्क्स जो है आप माइनस कर दीजिए, अब आपका जो बनेगा वो बनेगा एक सौ तीस, यानी कि एक सौ तीस नंबर पर आपका जो मेरिट है दोस्तों ये तैयार किया जाएगा, ठीक है। लेकिन दिक्कत ये है दोस्तों कि आपका जो इंग्लिश सब्जेक्ट था, आपको बता दें आपका जो इंग्लिश सब्जेक्ट था मेरे भाई, यहाँ से आपको हम बता दें कि आंकड़ों के हिसाब से बताया जा रहा है कि 30 से 40% कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो आपके फेल हो रहे हैं इंग्लिश में, ठीक है। ये तो ऐसे ही यहीं से बाहर हो गए हैं, तो जाहिर सी बात है कि आपका जो कंपटीशन है काफ़ी ज़्यादा गिरने वाला है। तो अब आपका जो एक्चुअल कंपटीशन रहने वाला है दोस्तों, वो रहने वाला है डेढ़ लाख के बीच, ठीक है। डेढ़ लाख के बीच आपका जो एक्चुअल कंपटीशन है ये रहने वाला है। अब देखिए जो भी मेरिट बनेगा इसी पे बनेगा। अगर टोटल पोस्ट की बात करें कि सर पीजीटी के लिए टोटल पोस्ट बताइए, तो टोटल पोस्ट की अगर बात करें तो आपको भी पता है बाईस सौ छाछठ पदों पर आपकी ये जो भर्ती है इसको निकाला गया था, ठीक है। और डेढ़ लाख के बीच आपका जो कंपटीशन है ये रहने वाला है। आप यहाँ से जो है पर सीट कंपटीशन निकाल सकते हैं, आप यहाँ से पर सीट कंपटीशन निकाल सकते हैं, ठीक है। अब आइए समझ लेते हैं इसका जो फाइनल कट ऑफ है दोस्तों कितना रह सकता है, कौन से कैटेगरी में कितना जो कट ऑफ है वो देखने को मिल सकता है। तो आइए इसके बारे में समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर बात करें EMRS PGT के फाइनल कट ऑफ को लेकर, ठीक है, फाइनल कट ऑफ को लेकर, तो आपको बता दें मेरे भाई, अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, चौरासी प्लस स्कोर है आपका, तो आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अस्सी प्लस अगर आपका स्कोर है तो आपका हो, आ, हो जाएगा। और वहीं अगर बात करें हम ईडब्ल्यूएस की कि सर ईडब्ल्यूएस में कितना रह सकता है, तो बयासी प्लस अगर स्कोर है आपका तो आपका हो जाएगा, ठीक है। और अगर बात किया जाए एससी और एसटी कैटेगरी की कि सर एससी और एसटी में कितना रह सकता है, तो एससी कैटेगरी की अगर बात करें तो चौहत्तर प्लस अगर आपका स्कोर है तो आपका हो जाएगा। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी वालों का जो कट ऑफ है दोस्तों रह सकता है अड़सठ प्लस। तो हमारे हिसाब से दोस्तों कुछ इसी प्रकार से आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। आपकी क्या राय है आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ और बता दें मेरे भाई, अगर बात करें हम इसके रिजल्ट को लेकर कि सर इसका जो रिजल्ट है, तो रिजल्ट के बारे में आपको ऑलरेडी जानकारी दे चुके हैं, ठीक है, पहले से बता चुके हैं, तो एक बार फिर से बता देते हैं। आपका जो रिजल्ट है दोस्तों वो जो है पूरी की पूरी जो संभावना है वो जताई जा रही है कि फरवरी के पहले सप्ताह में, ठीक है, फरवरी के पहले सप्ताह में फर्स्ट वीक में आपका जो EMRS का रिजल्ट है वो जारी होने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन थी जो अब तक शेयर करनी थी, हमने शेयर किया। लाइक नहीं किया है वीडियो को तो कर दीजिए, और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। जैसे ही EMRS PGT के बारे में कोई भी Latest Update आता है तो आपको इन्फॉर्म करेंगे, तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।